आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन का हॉटस्पॉट किसी दूसरे फ़ोन में शो नहीं हो रहा है, यानी कि जब आप दूसरे फ़ोन में अपने हॉटस्पॉट को कनेक्ट करने के लिए वाईफाई चालू कर रहे हैं तो आपके फ़ोन के हॉटस्पॉट का नाम नहीं आ रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसे ठीक करने के लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहाँ पर आएगा नीचे पोर्टेबल हॉटस्पॉट, या फिर आपके फ़ोन में पर्सनल हॉटस्पॉट के नाम से हो सकता है, तो इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आएगा सेटअप पोर्टेबल हॉटस्पॉट, इस पर आप क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आएगा नेटवर्क नेम, तो नेटवर्क नेम के सामने इस पर क्लिक करिए और अपने हॉटस्पॉट का नाम डिलीट करिए और उसके बाद एक नया नाम सेट करिए अपने हॉटस्पॉट का। तो इस तरीके से नया नाम सेट करने के बाद नीचे पासवर्ड पे क्लिक करिए, इस पासवर्ड को डिलीट करिए और उसके बाद एक नया पासवर्ड बनाइए अपने हॉटस्पॉट का। तो अब नया नाम नया पासवर्ड सेट करने के बाद यहाँ पे नीचे आएगा सेलेक्ट एपी बैंड, इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद चेक करिए, अगर आपका 5.0 गीगाहर्ट्ज़ बैंड सेलेक्ट है तो यहाँ पर 2.4 गीगाहर्ट्ज़ बैंड सेलेक्ट करिए, यानी कि इस पर क्लिक करिए। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आएगा हाइड इट्स SSID, अगर आपका ये चालू है तो यहाँ पर इस पर क्लिक करिए और ऑफ सेलेक्ट करिए। उसके बाद ऊपर राइट पे क्लिक करिए। राइट पर क्लिक करने के बाद अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। फ़ोन को रीस्टार्ट करने के बाद अब यहाँ से पोर्टेबल हॉटस्पॉट चालू करिए और उसके बाद चेक करिए आपके दूसरे फ़ोन में हॉटस्पॉट का नाम शो होना शुरू हो जाएगा। तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।